कोई दुकांदार जो है एक वस्तू को 16% की हानी पर बेचता है यदे इस वस्तू को 600 रुपे अधिक में बेचा होता तो उसे 8% का लाव होता है 12% का लाव प्राप्ट करने के लिए वस्तू को कितने में बेचना होगा तो अगर मैं आपका 16% की फ्रेक्शन की बात करूँ तो यह होता है कितना आपका 4 बटचीज करने का ये मतलब यह हुगा कि 25 के शमान को 4 कौ में एक 21 में बेचता है अगर इसे 660 रुप्य अधिक में बेचा होता है तो आट पर पर परशन का लाव होता तो अगर इसे 660 अब देखो यहां से पहले केस में क्या इसीपी तो से में तुमको सेम करने की जुरूत है नहीं और यहां पर एसपी रहा पहले केस में एसपी 21 आपसा 23 हो गया यानि कितना बढ़ गया च्छे बढ़ गया और इस चे के वहलू कोश्चन के कोडिंग कितना है 666 रुपे यानि किसे कितना है 110 गुना ज्यादा है तो जो हमारा क्रेमूल होगा वह भी 110 गुना ज्यादा होगा और हमसे यही पूछा गया है और चार से कर जाएगा 4 दूने 8 और 4 दूने 33 एंगार आड़ है यानि कि 30 यानि कि 30 अस्य रुपया के आ जाएगा उसका क्रेमूल आ जाएगा 12% राप राप्त करना है तो आप्शन नमबर ये जो है इस कोश्चन का इंसर हो जाएगा